आपको 2016 का डीमोनेटाइजेशन तो याद ही होगा। हमारे पास बैंक बैलेंस था, इन्वेस्टमेंट्स थे, प्रॉपर्टीज थी, इवन कैश भी था, बट स्टिल हम एटीएम की लाइंस में खड़े थे। क्यों? क्योंकि कैश होते हुए भी लिक्विडिटी नहीं थी। बिजनेसेस इसलिए बैंकरप्ट नहीं होते हैं क्योंकि वो प्रॉफिट नहीं कमा रहे, वो इसलिए बैंकरप्ट होती है जब उनके पास कैश नहीं बचता। Hello everyone, welcome back to Ticker. मैं हूं कीर्ति और आज हम समझेंगे कि कैश फ्लो स्टेटमेंट्स क्या होते हैं और उसे कैसे analyse करना चाहिए। लेकिन अगर उससे पहले आप इस चैनल पे न्यू हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आती रहे। Cash Flow Statement का नाम सुन के आप समझ ही गए होंगे कि ये स्टेटमेंट एक बिजनेस का कैश inflow और outflow बताता है और cash flow statement one of the most important aspect होता है किसी भी company को analyse करने के लिए। अब कंफ्यूजन ये आता है कि फिर प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट भी तो यही बताता है कि company में कितना प्रॉफिट हुआ है और कितना लॉस, बट इन दोनों में मेन डिफरेंस यही है कि Cash Flow Statement आपको ये बताता है कि company ने कितने कैश एक्चुअल में जनरेट किया है, जबकि पीएनएल अकाउंट नहीं बताता। मतलब company प्रॉफिट तो कमा रही है, बट क्या company उस प्रॉफिट एलिमेंट को कभी कैश में रिसीव कर पा रही है या नहीं, ये आपको Cash Flow Statement से ही पता चलेगा। चलिए इसे एक सिंपल से एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज मेरी एक पेंट की शॉप है जहां मैं डेली 200 डब्बे पेंट को सेल करती हूं और एक डब्बे की कॉस्ट 100 रुपये है, तो मेरी दिन भर की टोटल सेल्स हो गई 20,000 रुपये। तो अगर मैं आज की डेट में अपने पीएनएल अपडेट करती हूँ तो उसमें मेरी रेवेन्यू होगी 20,000 रुपये की। अब हमने कॉस्ट वगैरह कुछ कंसिडर नहीं किया है। अब सपोज मैं ये 200 पेंट के डब्बों में सिर्फ 150 पेंट के ही डब्बे कैश में सेल करती हूँ और बाकी के क्रेडिट में, यानी मुझे जो रिमेनिंग 5,000 रुपये है वो कुछ टाइम बाद मिलेंगे। तो अब मेरी company को कैश कितना आया? सिर्फ 15,000 रुपये। तो ये चीज़ आपको पीएनएल अकाउंट नहीं बताएगा क्योंकि उसमें आपको सिर्फ टोटल रेवेन्यू दिख रही है जो है 20,000 रुपये, जो देख के तो अच्छा लग रहा है कि company को इतना रेवेन्यू हुआ है, पर एक्चुअल में देखें तो उतना company ने रियलाइज़ ही नहीं किया है। और ऐसा भी तो हो सकता है कि company बचे हुए 5,000 कभी फ्यूचर में रिसीव ही ना कर पाए। तो देखा जाए तो पीएनएल स्टेटमेंट आपको company की पूरी पिक्चर नहीं दिखाता है।
पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, पिक्चर अभी बाकी है।
और जैसा कि मोस्ट ऑफ द इन्वेस्टर्स या ट्रेडर्स पीएनएल स्टेटमेंट पे ही ज़्यादा फोकस करते हैं और ये चीज़ कंपनीज को भी पता होती है, तो वो ऐसा भी कर सकते हैं कि सेल्स को बढ़ाने के लिए अपने किसी फ्रेंड के ही नाम पे बिल बना दे और फिर जब पेमेंट का टाइम आए तो बिल को कैंसिल कर दे और गुड्स को वापस मंगा ले। तो ऐसे में हमें सेल्स बढ़ा हुआ दिखेगा। तो अब समझते हैं कैश फ्लो स्टेटमेंट्स के तीन हेड्स, जो है ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग एंड फाइनेंसिंग। अब सबसे पहले हम ये समझते हैं कि फाइनेंसिंग क्या होता है। तो फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ आपको कंपनी का कैपिटल स्ट्रक्चर बताता है और इस एक्टिविटी के अंडर वो सब फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस आएंगे, जैसे कि डिविडेंड्स देना, कोई लोन को रीपेमेंट करना, शेयर्स या बॉन्ड इशू करना या कोई नया लोन लेना। तो अगर फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ से पॉजिटिव कैश फ्लो है, यानी कंपनी ने एडिशनल अमाउंट रेज किया है थ्रू लोन्स या इक्विटी। अगर ये नेगेटिव हो तो इससे हमें ये पता चलता है कि कंपनी ने लोन को रीपे किया हो या शेयर्स बाई बैक किए हो, जिसकी वजह से कंपनी का कैश आउटफ्लो हुआ है। तो इस एक्टिविटी के नेगेटिव होने से कुछ खास इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। अब समझते हैं सेकेंड एक्टिविटी, जो है इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। कंपनी के जो भी फिक्स्ड एसेट्स होते हैं वो भी उनके लिए एक इन्वेस्टमेंट्स की तरह ही होते हैं। तो अगर इन्वेस्टिंग एक्टिविटी नेगेटिव है, यानी कंपनी ने अपने लिए एसेट्स बाय किए हैं, हो सकता है कोई न्यू प्रोजेक्ट के लिए लैंड लिया हो या कोई इन्वेस्टमेंट किया हो। और वहीं अगर पॉजिटिव कैश फ्लो है, यानी कंपनी ने कुछ सेल किया है, तो जैसे कि कोई फिक्स्ड एसेट्स वगैरह जिससे कंपनी को कोई कैश आया हो। अब यहाँ पर अगर कोई बहुत बड़ा कैश inflow हो रहा है कंपनी को, तो ये चौंकाने वाली बात है। कहीं ऐसा तो नहीं कि कंपनी को अपने लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट्स और एसेट्स को सेल करना पड़ रहा है। ये दोनों एक्टिविटीज़ एनालाइज करना इंपॉर्टेंट है, बट इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग, क्योंकि ये आपको कंपनी का जो मेन बिजनेस है उससे होने वाली इनकम जनरेशन के बारे में बताता है। ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ वो एक्टिविटीज़ है जो day to day business operations में यूज़ होती हैं, जैसे manufacturing, sales, marketing, hiring etcetera. अब कंपनी के लिए कैश inflow कब कब होता है? जब गुड्स एंड सर्विसेज की सेल होगी, वो भी कैश में। कोई डेटर से हमें कैश मिलेगा, यानी कभी हमने किसी को क्रेडिट में बेचा था उससे अगर हमें कैश आ रहा हो, और अगर कहीं और से कंपनी को कैश मिलता है जो बिजनेस ऑपरेशंस का पार्ट हो। और कंपनी के लिए कैश का आउटफ्लो कब कब होगा? तो बेसिकली जो भी कंपनी के लिए एक्सपेंसेस हुए, जैसे कि हर तरह के कैश एक्सपेंसेस जो डायरेक्टली बिजनेस ऑपरेशन से रिलेटेड है। हो सकता है कंपनी ने भी कभी किसी से कोई सामान क्रेडिट पे लिया हो और अपने क्रेडिटर को वो पे कर रहे हैं। तो ये एक्टिविटीज़ हमें ये बताती हैं कि कंपनी के बिजनेस ऑपरेशन से कितना कैश आ रहा है और कितना कैश जा रहा है। जनरली कोई भी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी अपने ड्यूज़ को टाइमली रिकवर कर लेती है और उनका cash flow from operating positive ही होता है। इससे हमें ये भी पता चलता है कि अगर कंपनी का सेल्स बढ़ रहा है, प्रॉफिट बढ़ रहा है, बट अगर कैश फ्लो उतने प्रपोर्शन से नहीं बढ़ रहा है तो वो अच्छी बात नहीं है।
इससे हम ये भी इंटरप्रेट कर सकते हैं कि company जल्दी से कैश रियलाइज नहीं कर पाती है या फिर company फर्जी सेल्स बुक कर रही है, बट ये चीज़ अलग-अलग टाइप की company के लिए अलग-अलग हो सकता है। जैसे हमने बहुत से स्कैम्स देखे हैं, बट उनमें से one of the popular scam था सत्यम स्कैम, जिसमें बुक्स ऑफ अकाउंट्स को मैनिपुलेट किया गया था और फर्जी सेल्स और रेवेन्यू दिखाया गया था, बट एक्चुअल में उतना कैश inflow हुआ ही नहीं था। तो फिर ऐसी चीज़ें हमें कैसे पता चलेंगी? तो इस चीज़ को analyse करने का बेस्ट तरीका है आप C F O upon PAT ratio देखिए। ये रेशियो हमें ये बताता है कि नेट प्रॉफिट का कितना पार्ट कैश में कन्वर्ट हो रहा है। तो अगर रेशियो एक से ज़्यादा है तो अच्छा माना जाता है, अगर कम है तो वो एक नेगेटिव साइन होता है किसी भी company के लिए। तो चलिए इसे हम कुछ अब कंपनीज के example से समझते हैं। तो आप इसके लिए टिकर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर हम टिकर पे जाएं और एच यू एल यानी हिंदुस्तान यूनिलीवर को सर्च करें तो आप रेशियोज के सेक्शन में देख सकते हैं कि सी एफ ओ और पैट का रेशियो है 1.05, यानी कि ये एक बहुत अच्छा साइन है। और जनरली जो वेल नोन कंपनीज होती है वो एडवांस में मनी मंगवा लेती है या सप्लायर के साथ रिलेशन अच्छा होता है और उन्हें डेटर से अमाउंट जल्दी रिसीव हो जाता है। अब चलिए हम एक और company का example लेते हैं जो है सफारी इंडस्ट्रीज। इनके सूटकेस वगैरह आपने देखे ही होंगे। ये एक बी टू सी company है। अब इसका सेल्स अगर आप देखेंगे तो हर साल इंक्रीज ही हो रहा है, जो कि बहुत अट्रैक्टिव है। और इसका नेट प्रॉफिट भी अगर आप देखेंगे तो वो भी हर साल इंक्रीज हो रहा है, which is again a good sign. But अब चलिए देखते हैं कि आखिर ये प्रॉफिट को कैश में कन्वर्ट कर भी पाती है या नहीं। अब इसका आप कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग देखेंगे तो वो फ्लक्चुएटिंग है, यानी जितने प्रपोर्शन से नेट प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है उतने प्रपोर्शन से उनका कैश नहीं बढ़ रहा है। अब अगर आप C F O upon PAT देखेंगे तो वो नॉट अवेलेबल शो कर रहा है, क्योंकि एवरेज सी एफ ओ नेगेटिव था। अब वही इनकी पीयर company को भी देखें जो है वी आई पी इंडस्ट्रीज, इनका भी सेल्स बढ़ रहा है, नेट प्रॉफिट भी बढ़ रहा है पिछले कुछ सालों से। अब अगर आप कैश फ्लो देखें तो वो सिर्फ एक साल नेगेटिव रहा है, बट ओवरऑल अच्छे प्रपोर्शन से ही बढ़ रहा है। और वहीं अब अगर इसका रेशियोज देखेंगे तो वो एक से ज़्यादा है। तो इन द सेम इंडस्ट्रीज हमने दो सिनेरियोज देखे हैं, तो ऐसा हो सकता है सफारी इंडस्ट्रीज अपने कैश और वर्किंग कैपिटल को मैनेज नहीं कर पा रही हो। अब यहाँ हम पाँच साल का एवरेज सी एफ ओ पैट इसलिए देख रहे हैं ताकि हमें company का ट्रेंड पता चल सके, क्योंकि अगर आप सिर्फ एक साल का देखेंगे तो हो सकता है कि किसी टेम्पररी रीजन की वजह से कैश ना आया हो। फॉर example, अभी कोविड के टाइम पे डिस्ट्रीब्यूशन चैनल बिगड़ गया है, पेमेंट्स डिले हो रहे हैं, तो हो सकता है कि आप एक साल का देखें तो आपको रॉन्ग पिक्चर मिले।
इसीलिए हम एटलीस्ट फाइव इयर्स का तो देखेंगे ही, जिससे हमें ट्रेंड समझ आएगा कि वेदर ये company के साथ ऑल टाइम होता है या कुछ टेम्पररी रीजंस है। चलिए एक ऐसा example लेते हैं जहाँ पे आपको बिजनेस नेचर के कारण भी अफेक्ट आता है। तो यहाँ हम एक इंफ्रास्ट्रक्चर company लेते हैं जो है एल एन टी। अगर आप इसका नेट प्रॉफिट देखेंगे तो वो ऑल्दो बढ़ ही रहा है पिछले चार सालों में, बट जो ऑपरेटिंग कैश फ्लो है वो उतने प्रपोर्शन से नहीं बढ़ रहा है। और अब अगर आप सी एफ ओ पैट देखेंगे तो वो एक से कम है, तो company फिर अच्छी नहीं होगी। बट इस company का बिजनेस ही ऐसा है कि इनके लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट्स होते हैं जिससे कैश अपफ्रंट रियलाइज नहीं हो पाता है और एक्चुअल कैश आने में बहुत टाइम लग जाता है। तो फिर ऐसे बिजनेसेस में सी एफ ओ पैट इतना यूजफुल नहीं होगा। ऐसे कुछ और सेक्टर्स भी हैं जहाँ पे कैश फ्लो इतना यूजफुल नहीं होगा, जैसे कि banks, N B F Cs, real estates और इंफ्रास्ट्रक्चर। इसीलिए जब भी आप किसी स्टॉक का क्वांटिटेटिव एनालिसिस करें या रेशियो वगैरह देखें तो बिजनेस और इंडस्ट्रीज का नेचर देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका सिंपल वे है कि आप जो भी company analyse कर रहे हैं उसका कंपैरिजन आप पीयर्स के साथ करें, जिससे आपको ये आइडिया होगा वेदर ये company ही ऐसा फॉलो कर रही है या पूरी इंडस्ट्रीज का सेम ट्रेंड है। साथ ही कैश फ्लो स्टेटमेंट्स भी काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि उन स्टेटमेंट्स को मैनिपुलेट नहीं किया जा सकता, क्योंकि कंपनीज भले ही सेल्स बढ़ा के दिखा दे बट वो कैश बढ़ा के नहीं दिखा सकते। आई होप आपको आज की ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो। अगर हाँ, और अगर आप चाहते हैं और भी कंपनीज के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को analyse करना, तो ऊपर दिए गए कार्ड पे क्लिक करके आप हमारे कर्फ्यू क्लासेस की प्लेलिस्ट देख सकते हैं। और हाँ, इस वीडियो को लाइक एंड अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलिए। Thank you.